साढ़े तेईस पे उन्नीस को लगा प्याज गड्डी का। आलू बारह में कोई नहीं देगा, चौदह का रेट खोला हुआ था। कितने कट्टे करने जरा चौधरी तीन कट्टे इधर को गेरियो भरे को आलू के तो बेटा यहाँ खाली जगह में सांप में रखूंगा।
नमस्कार जी, पंजाब केसरी टीवी देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलन सब्जी मंडी से हम आपके साथ live जुड़े हुए तस्वीरें आप सोलन सब्जी मंडी की सोलन सब्जी मंडी की इस वक्त देख रहे हैं। मंडी की तस्वीरें आप सोलन सब्जी मंडी की देख रहे हैं। प्याज में तेजी है और आलू में भी तेजी देखने को मिल रही है। और आगरा का आलू सोलन सब्जी मंडी में पहुंचा हुआ पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से आलू सोलन सब्जी मंडी में आज बिक रहा है। आगरा का आलू है, तस्वीरों के माध्यम से आप तस्वीरें देख रहे हैं। सोलन सब्जी मंडी में पंद्रह पंद्रह रुपए प्रति किलो के हिसाब से आगरा का आलू आज मंडी में बिक रहा है, जबकि मंडी में ना ना इसके दोनों टूटा पर आपको दोनों लगी। और मंडी में प्याज आज साढ़े तेईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से लेकर सताईस रुपये प्रति किलो के आज प्याज सोलन सब्जी मंडी में बिक रहा है। आलू बारह रुपये से लेकर पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से। और आप तस्वीरें इस वक्त सोलन सब्जी मंडी की देख रहे हैं। प्याज और आलू को लेकर कंपटीशन चला हुआ है ज़बरदस्त। आप देख रहे हैं बिकवाली लगातार प्याज और आलू की चली हुई है। और डॉक्टर बलबीर ठाकुर जी बी बी एन से हमारे साथ जुड़े हैं, तो उनका हम स्वागत करते हैं। सोलन सब्जी मंडी की तस्वीरें हैं। प्याज और आलू बड़ी मात्रा में सोलन सब्जी मंडी में इस वक्त बिक रहा है और ज़बरदस्त बिकवाली प्याज और आलू की सोलन सब्जी मंडी में इस वक्त चली हुई है। नासिक से, पुणे से प्याज सोलन सब्जी मंडी में पहुंच रहा है और लगातार गाड़ियां यहां पर प्याज की लगी हुई हैं, प्याज की खरीद हो रही है। और मंडी में आज आलू बारह रुपये से लेकर पंद्रह रुपये प्रति किलो और प्याज साढ़े तेईस रुपये से लेकर सताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से प्याज आज बिक रहा है। जो मोटा प्याज आप तस्वीरों के माध्यम से देख रहे हैं, यह सताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से मंडी में बिक रहा है।
नमस्कार जी, नमस्कार
और बंटी जी हमारे साथ जुड़ गए हैं
बाबू जी। आज हमारे पास जो चंडीगढ़ का आलू है वो बिक रहा है बारह रुपए किलो और आगरे से जो आया हुआ है वो बिक रहा है पंद्रह रुपए किलो, यानी कि बारह से पंद्रह आलू हो गया जी।
जी। अच्छा।
और प्याज जो है ये चंडीगढ़ से आई पिकअप, ये बिक रहा है साढ़े तेईस रुपये किलो।
अच्छा।
और ये नासिक सुपर क्वालिटी ये सताईस रुपये किलो।
ये नासिक का मोटा प्याज
हाँ जी हाँ जी, यानी कि साढ़े तेईस से सताईस रुपये किलो तक प्याज।
और साथ में आड़ती लगेगी।
आड़त सब के ऊपर है जी, आलू के ऊपर भी प्याज के ऊपर भी छः परसेंट आड़त।
कितनी? छः परसेंट।
हाँ जी।
ओके, धन्यवाद। धन्यवाद। और तस्वीरें आप सोलन सब्जी मंडी की इस वक्त देख रहे हैं।
पंद्रह पाँच पचहत्तर अस्सी। सोलन सब्जी मंडी की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। मंडी में बड़ी मात्रा में प्याज की आपूर्ति, बड़ी मात्रा में इस मंडी में आलू की आपूर्ति हुई है। प्याज के रेट लगातार बढ़े हैं, प्याज के रेट में लगातार तेजी देखने को मिल रही है। सोलन सब्जी मंडी की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। मंडी में यह प्याज नासिक का आज सताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है और आलू बारह रुपये से लेकर पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से सोलन सब्जी मंडी में आज बिक रहा है। आलू ये आगरा का है जो पंद्रह रुपये प्रति किलो है और इसके अलावा जो प्याज है, प्याज मंडी में आज साढ़े तेईस रुपये से लेकर सताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। सोलन सब्जी मंडी की तस्वीर है, बड़ी संख्या में खरीदार यहाँ पर मंडी में पहुंचे हुए हैं और रौनक आप सोलन सब्जी मंडी की देख सकते हैं। नमस्कार जी, पंजाब केसरी टीवी देख रहे हैं सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलन सब्जी मंडी से हम आपके साथ लाइव जुड़े हुए हैं। सब्जियां ही महंगी नहीं है, आलू प्याज भी महंगा है और मंडी में लगातार भाव बढ़ते जा रहे हैं। मंडी में नहीं बल्कि पूरे देश में, और जब देश की स्थिति ऐसी हो तो सोलन सब्जी मंडी में लाजमी है कि वो भाव बढ़ेगा भी, क्योंकि नासिक से प्याज की आपूर्ति सोलन तक हो रही है तो परिवहन का खर्चा भी चंडीगढ़ की तुलना में सोलन में ज़्यादा है। और यही वजह है कि प्याज के जो रेट मंडी में है साढ़े तेईस रुपये से लेकर अब सताईस रुपये प्रति किलो तक है। आलू आज बारह रुपये से लेकर पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। चंडीगढ़ का आलू बारह रुपये है और आगरा का आलू पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। लहसुन एक डेढ़ सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से सोलन सब्जी मंडी में बिक रहा है, जबकि अन्य सब्जियों में भी तेजी है। चाहे मटर की बात करें तो पचास रुपये है, किसानों को अच्छे भाव मिल रहे हैं और धीरे धीरे मटर के भाव में तो और तेजी देखने को मिलेगी। करसोग का मटर मंडी में थोड़ा और महंगा बिक रहा है, तो किसानों को मंडी में यदि हम बात करें तो मटर के अच्छे भाव मिल रहे हैं। और इस वक्त गोभी के रेट भी किसानों को बढ़िया है और चौंतीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से सोलन सब्जी मंडी में किसानों की गोभी बिक रही है। पिछले दिनों गोभी के भाव में गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन आज गोभी के रेट में लगातार पिछले कुछ दिनों से तेजी देखने को मिली है। आलू मंडी में पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से कृतिका जी आज बिक रहा है, जबकि यदि हम बात करें प्याज की तो प्याज मंडी में सताईस रुपये प्रति किलो है। और राजा जहन जहान जेब जी बता रहे कि पाकिस्तान में तीन सौ रुपये प्रति किलो प्याज बिक रहा है, लेकिन सोलन में तो मंडी में आज सताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से मैक्सिमम रेट है। छः परसेंट इसमें आड़त भी लगेगी, तो कुल मिलाकर तीस रुपये के आसपास यह रेट बन जाता है। तो बाजार में हो सकता है कि चालीस रुपये पर चालीस से पैंतालीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से प्याज बिक रहा हो, लेकिन मंडी के हम आपको रेट बता रहे हैं कि मंडी में प्याज के रेट, चाहे आलू की बात हो, मटर हो और गोभी हो, इनमें तेज़ी है। और बेमौसमी जो सब्जियां जो जिनका उत्पादन आजकल Himachal Pradesh में अभी नहीं हो रहा है, आगे गर्मियों के सीजन में चलेगा, उसमें भिंडी है, भिंडी तेज़ी है, पैंसठ से लेकर सत्तर रुपये प्रति किलो के हिसाब से मंडी में बिक रही है। गुजरात अहमदाबाद से भिंडी पहुंच रही है। बैंगन यहाँ पर पैंतीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। करेला पैंसठ से सत्तर रुपये प्रति किलो के हिसाब से मंडी में बिक रहा है, यह भी अहमदाबाद से यहाँ पर पहुंच रहा है। और शिमला मिर्च में तेजी है, सत्तर से अस्सी रुपए के बीच में बिक रही है। अहमदाबाद की शिमला मिर्च है, तो अहमदाबाद से ही सब्जियां आजकल मंडियों में आ रही है। और इसके अलावा टमाटर अहमदाबाद का सात सौ चालीस रुपये प्रति क्रेट के हिसाब से सोलन सब्जी मंडी में आज बिक रहा है। तो मोटा मोटा लबोलबाब यही है। और नींबू आज एक सौ तीस रुपये प्रति किलो है और जिमीकंद सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से सोलन सब्जी मंडी में आज बिक रहा है। और ज्ञान सुमन जी हमारे साथ कंडाघाट से जुड़ गए तो उनका हम स्वागत करते हैं। और ज्ञान सुमन जी हमारे वरिष्ठ पत्रकार हैं सोलन जिला के और नामी पत्रकार हैं, और सुबह सुबह वो हमारे साथ जुड़े हैं तो हमारे लिए अच्छी बात भी है और खुशी की बात भी है। और आलम कासमी जी टमाटर का रेट सात सौ चालीस रुपये प्रति क्रेट सोलन सब्जी मंडी में आज रहा है। रवि कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। गोविंद सिंह जी का स्वागत है। पुष्पेंद्र कश्यप जी और मीरा ठाकुर जी, रमेश वर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं। राजा जैन जेब जी हमारे साथ पाकिस्तान से जुड़े हैं। आलू आज बारह से पंद्रह रुपए प्रति किलो के हिसाब से कृतिका जी आज बिक रहे हैं आलू, चाहे वो।
और तीन बंद गोभी करियो बीरू आनंद। हेलो, तीन बंद गोभी बीरू आनंद।
इसके अलावा हुकुम जी, योगी ठाकुर जी हमारे साथ जुड़े हैं। कच्ची हल्दी, कच्ची हल्दी है, कच्ची हल्दी मंडी में नहीं है तो इसलिए हम उसका रेट आपको थोड़ा बता नहीं सकते कि किस भाव बिकी है। और सिद्धार्थ नेगी जी हमारे साथ जुड़े हैं तो सिद्धार्थ नेगी जी का भी हम स्वागत करते हैं। तो सोलन सब्जी मंडी की यह तस्वीरें आप देख रहे हैं और मंडी में सब्जियों के रेट हम आपको बता रहे हैं कि किस भाव सब्जियां मंडी में आज बिक रही है। तो पंजाब केसरी टीवी में आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे पंजाब केसरी टीवी, कहीं जाइएगा नहीं। मौसम की भी हम आपको जानकारी देंगे कि Himachal Pradesh में किस तरह मौसम रहने वाला है आने वाले दिनों में। और असलम खान पौंटा साहिब से जुड़े हैं तो उनका भी हम स्वागत करते हैं। तो पंजाब केसरी टीवी में रविंद्र कुमार जी, गार्लिक मंडी में आज एक सौ पचास रुपये तक बिका है।